नमस्कार दोस्तों Class 8, Maharashtra State Board Mathematics Chapter No. 15 Area Practice It 15.5 में Question No. 1 हो चुका है Question No. 1 में First Question था जो कि हो चुका है अब Question क्या है दिखे Find the area of the given plots All measures are in meters सभी major जो हैं वो meter में दिये गए हैं और उन्ही प्लोट का हमें एरिया प्रेंट करना है यहाँ पर जो A, B, C, D, E A, B, C, D, E प्लोट दिया गया है इस प्लोट का एरिया प्रेंट करना है तो वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी को रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक और शेयर करें और बिल आइकन प्रेस करें जिससे कि आपको आने वाले हर वीडियो के नोटिफिकेशन्स मिल जाए अब देखिए क्या होता है यहाँ पर जो प्लोट का एरिया प्रेंट करना है इस प्लोट का अगर एरिया प्रेंट करना है तो प्लोट में जितने भी जितने भी डाइगराम से उन सभी का एरिया प्रेंट करना है और उनकी अडिशन करना है अब ऐसे डाइगराम चुनना है जिनकी जिनका हम एरिया प्रेंट कर सकते हैं हम देखें यहां पर A, B, E जो ट्रेंगल है इस ट्रेंगल में एंगल A यहां पर राइट एंगल है 90 डिगर का एंगल यहां पर है तो राइट एंगल का ट्रेंगल में है यहां पर बेस और हाइट तो यहां पर राइट एंगल है राइट एंगल ट्रेंगल में है पूटीनिस और एक साइड दी गई है, तो दूसरी साइड अगर हम find करते हैं, तो 1 by 2 base into height का formula हम use कर सकते हैं, तो easily हम यहाँ पर पायतावरस theorem use कर सकते हैं, और पायतावरस theorem से AE की length find कर सकते हैं, फिर दूसरा triangle होगा BEC, अब जो BEC का triangle का area है, इसमें तीनों साइड की length हमें पता है, formula है, उस formula से हम triangle B, C, E का area find कर सकते हैं, और जो triangle C, D, E है, इस triangle में, C base, तो height, यहाँ पर D, जो भी point दिया गया हो, यहाँ पर suppose F, तो D, F, जो है, वो height, तो यहाँ पर नाम नहीं दिया गया है, बुग में मेरे, तो और जो 16 यहाँ पर दिया गया, यहाँ पर CD की जगे पर 16 दिया गया, लेकिन CD 16 नहीं है, यहाँ पर हमें, जो height है, वो CD, D, F, height 16, meter लेना है, क्योंकि सभी जो measures हैं, वो meters में है, तो सबसे पहले हम यहाँ पर A, E की length find करेंगे, area, sorry, using Pythagoras theorem, तो in triangle A, B, E हमें लिखना कैसे दिखे, अभी जो first step है, उसमें सभी के measurement लिखना है, length of A, B, length of B, length of BC, length of EC, length of MD, और तो आप अभी इससे पहले जोड़े था, उसमें आप सिग गया हो, कैसे लिखना है, तो हम directly थोड़ा आगे, सवाल करेंगे, तो intangle BAE, intangle BAE, हमें लिखना angle A is equal to 90 degree, तो using Pythagoras theorem, हमें यहाँ लिखना using Pythagoras theorem, using Pythagoras theorem, B square is equal to A B square plus A square, तो हमें यहाँ लिखेंगे, B square is equal to BA square plus A square, BA square, BA square is equal to BA square plus A square, अब जो BAE के length है, देखें, B 30 है, और AB 24 है, तो 30 और 24, हम यहाँ लिखेंगे, BAE 30 square is equal to BA 24 का square plus AE square, अब 30 का जो square है, वो होगा 900, is equal to 24 का जो square है, वो होगा 576, plus AE square, अब AE square के अगर हमें length find करने है, तो 900, 576 का हमें left hand side लेना है, तो 576 left hand side होगा, तो AE square is equal to, 900 से अगर हम 576 minus करता है, तो यहाँ पे 324 आता है, अगर AE, जो है, AE का square है, वो हमें left hand side में लेना है, यहाँ पे, तो left hand side में square root हो जाएगा, तो 24, 324 का square root, तो AE की जो length है, वो आएगी 18 meter, क्योंकि 18 का square है, वो है 324, तो 324 का जो square root होगा, वो होगा 18 meter, तो यहाँ पे AE हम लिखेंगे 18 meter, जो कि हमें बाद में पता चला है, तो अब A, B, E का area हम find कर सकते हैं, तो area of triangle A, B, E is equal to 1 by 2 base into height, तो हम यहाँ पे लिखेंगे area of triangle A, B, E is equal to 1 by 2 base into height, और 1 by 2 into, base आप कोई भी ले सकते हो, दोनों side में से एक, अगर A, B हमने base ले लिया, तो A, B, height हो जाएगी, और अगर A हमने base ले लिया, तो A, B, height हो जाएगी, तो हम लेंगे यहाँ पे A, B, base, तो 1 by 2 into A, B into A, तो हम यहाँ पे लिखेंगे 1 by 2 into A, B into A, तो is equal to 1 by 2 into A, B के length 24 cm, A, B के हमने A के length हमने find कर लिया अभी 18, तो 2 से हम divide कर लेंगे यहाँ पे 2, 9s 18, तो 24 को 9 से multiply करना है, तो यहाँ आता है 216 meter square, डारेक्टल आपको टेबल पता है तो यहाँ पे आजाएका नहीं तो 9 से इन दोनों को multiply करें, 9 forza 36 को यहाँ पे 6 लिखना है, 3 बार लिखना है, 9 forza 18 plus 3 21, 216 meter square, A, B, E का area आगया, अब हमें जो triangle दिया गया है, दूसरा A, E, C, A, E, C में urons formula यूज़ करके हम area find कर सकते हैं, तो 30, 28 और 26, तो A, B, C, small A, B, C जो हैं, वो हमें यहाँ पे 3 set की length लेने, तो 30, 28 और 26 हम यहाँ पे ABC की values लेगें, तो in triangle B, E, C, B, E, C triangle का name है, तो small A is equal to 30, small B is equal to 26, और small C is equal to 28, meters, meter, और meter, मतलब सभी meters में measurement, तो अब हमें पहले semi perimeter find करना है, तो यह square find करना है, तो A plus B plus C, divide by 2, तो यह होगा 30 plus 26 plus 28, divide by 2, तो E, C is equal to 6 plus 8, 14, बहरो, carry 1, 2 plus 2, 4 plus 1, 5 plus 3, 8, 84, divide by 2, तो यहाँ पे होगा 42, 84 को 2 से divide करने के बाद, 42, अब using Eurons formula, हम यहाँ पे लिख सकते हैं, using Eurons formula, area of triangle, जो triangle का नाम है, वो हमें लिखना है, यहाँ पे B, C, E, तो हमें यहाँ पे लिखेंगे, area of triangle B, C, E, area of triangle B, C, E, is equal to 1 by 2 into, sorry, 1 by 2 का नहीं है, Eurons formula है, तो S into S minus A into S minus B into S minus C, तो square root of, square root के अंदर अभी, 42 S की value है, तो 42 into, तीनों जो sides हैं, A, B, C, S से minus करना है, तो 42 minus 30, 42 minus 26, और 42 minus 28, 48 से तीनों को हमें, subtract करना है, तो यहाँ पे होगा, square root of, 42 into, 42 से अगर हम 30 minus करता हैं, तो यहाँ पे 12 आजाएगा, फिर multiplied by, 42 minus 26, यहाँ पे 12 minus 66, यहाँ पे 3 रहेगा, 3 minus 2, 1, 16, इन्टू, 12 minus 8, 4, 3 minus 2, 1, 14, अब हमें यहाँ पे, square root of, 42, 12, 16, और 14, इन सभी के, prime factors, find करने हैं, और, इस square root के अंदर लिखने हैं, फिर उनके, दो-दो की पेर हमें, लिखनी हैं, और दो-दो की पेर में, square root हमें, find करना है, तो हमें जो area है, वो यहाँ पे, मिल जाएगा, तो 42 के जो, 2 into 21, 21 के 3 into 7 factors होंगे, अब 12 को लिखना है, 2 into 2, 4, 4 into 3, 12, 16 को लिखना है, 2 into 2, 4, 4 into 2, 8, 8 into 2, 16, 14 को लिखना है, 2 into 7, तो यहाँ पे होगा, अभी, 120 है, तो इन दोनों के 2 के बदले में, 1 2 square root के बाहर, जहां पर 3 है, जहां पर 3 है, इन दोनों के बदले में, 1 3, अब जिन दो के हमने pair लिये, उनको underline करना है, बाद में उनको नहीं लेना है, पिर यहाँ पे 7 है, फिर यहाँ यहाँ पे 7, तो उन दोनों के बदले में एक सेवन फिर यहां से टू एक और एक टू फिर इन दोनों टू के लिए एक टू और इन दोनों टू के लिए एक टू अब इन सब का आप मल्टिप्लिकेशन करिये मल्टिप्लिकेशन कैसे करना है देखे त्री टू त्री जा सिक्स सिक्स to 4, 84 को 4 से multiply करना है, तो यहाँ पर जो multiplication होगा, 356 meter square area है, इसलिए हमें लिखना है meter square, अब एक जो triangle रहे गया है यहाँ पर triangle C, D, E का, 1 by 2 based into height का formula हमें यहाँ पर लिखना है तो हम यहाँ पर लिखेंगे area of triangle C, D, E is equal to 1 by 2 based into height is equal to 1 by 2 into C base and height D, F, तो 1 by 2 into C की जो लेत होगी वो 28 into D, F height होगी 16, अब 2 से 16 को डिखन करना है 28 से 16 28 multiplied by 8 28 को 8 से हमें multiply करना है तो यहाँ पर जो area हमें मिल लेगा वो 224 तो 224 मिटर square अब जो इन तीनों ट्रेंगल का area आ गया है उन तीनों ट्रेंगल के area के हमें addition करनी है तो हमें पूरे जो plot का area है वो हमें मिल जाएगा तो area of plot का नाम देखें क्या है A, B, C, D, E तो हम यह लिखेंगे यहाँ पर area of plot A, B, C, D, E is equal to area of triangle A, B, E पहला जो triangle था area A, B, E प्लस area of triangle B, C, E दूसरा triangle था B, C, E का प्लस तीसरा जो triangle है वो हमने अभी area of triangle C, D, E find कर लिया अभी तीनों का जो area है वो देखें A, B, E का area 216 meter square तो A, B, E का area 216 meter square प्लस B, C, E का area triangle B, C, E का area 356 meter square तो 356 meter square प्लस C, D, E का area C, D, E का area यहाँ पर आगा 224 तो हम यहाँ पर लिखेंगे 224 अब इन सब की आप addition करिए तो जो भी answer आएगा वो आएगा 796 meter square meter square लिखेंगे या फिर 796 square meter लिखेंगे दोनों भी answer जो हैं वो same है और दोनों भी सही हैं तो इस तरिके से हमें जो भी प्लाट दिया गया है उसका area हमें find करना है तो इस वीडियो में इतना ही दोस्तों वीडियो watch करने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद बहुत बहुत बहुत-चाई है